तो दुर्गा को जो देवता ने आविष्कार किया उस सभी देवताओं का दुर्गा बेटी हुई, लेकिन दुर्गा सिंदूर क्यों लगाती है?
तो उनका आविष्कार कैसे हुआ? अपनी उत्पत्ति के बारे में जरा बता देते आप।
और मनुवादी कहता है कि दुर्गा शंकर भगवान की पत्नी है, जबकि शंकर भगवान ने ही आविष्कार किया। इसका मतलब कि अपने मतलब मतलब कि बेटी को ही पत्नी बनाया।
और जिस व्यक्ति का आप नाम ले रहे हैं, मैं विधानसभा में मैं देखा भी नहीं, पहचानता भी नहीं। अभी तेजस्वी यादव जी के बारे में सुना है कि पूरा दशहरा दसों दिन उपवास रहे हैं, तो वो खुद जो पार्टी का मेन लीडर्स है वो इस तरह से आस्था रखने वाले हों और उनके लोग आस्था नहीं रखते हों, नास्तिक हों, तो कहीं ना कहीं से लगता है कि पार्टी के आइडियोलॉजी में ही कहीं फर्क है। तो आप
RJD विधायक फतेह बहादुर का एक बयान आता है कि आखिर दुर्गा का आविष्कार किसने किया और कैसे हुआ, इसका ये पूरा उल्लेख करते हैं कि दुर्गा कहाँ से आई, दुर्गा का उत्पत्ति कैसे हुआ। अभी हमारे साथ बीजेपी विधायक राजू सिंह हैं। लगातार सनातन और सनातन के देवी देवताओं पर अ, अ, कटाक्ष होते रहता है, लगातार टीका टिप्पणी होते रहता है। एक बार फिर से RJD के विधायक का कहना है कि दुर्गा का आविष्कार कैसे हुआ है।
देखिए, तो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बातें हैं कि आप जिस धरती पे पैदा लिए और उस धरती माँ को ही आप अपमानित कर रहे हैं। कहीं ना कहीं पूरे हिंदुस्तान की धरती, आर्यावर्त की धरती जो पहले से रही है, जिसमें आज कंधार अलग हो गया, अफगानिस्तान अलग हो गया, और जिस व्यक्ति का आप नाम ले रहे हैं, मैं विधानसभा में मैं देखा भी नहीं, पहचानता भी नहीं। लेकिन जहाँ तक बात है देवी देवताओं को, तो ये तो शायद RJD के आइडियोलॉजी में शामिल है कि वो लोग इसी तरह का काम करते हैं। हमारी आइडियोलॉजी पार्टी की बिल्कुल अलग है। हम आस्तिक लोग हैं, आस्था रखते हैं किसी न किसी रूप में।
तो आपके कहने का मतलब RJD वाले लोग नास्तिक लोग हैं।
जिस तरह का बयान लोग दे रहे हैं, नास्तिक तो निश्चित रूप से वो लोग नास्तिक है तभी ऐसा बयान देंगे। लेकिन एक तरफ से आश्चर्य लगती है, एक तरफ जहाँ पे लालू प्रसाद यादव जी ने इस पार्टी को बनाया, सींचा, इतना बड़ा किया, आज उनके पुत्र माननीय तेजस्वी यादव जी डिप्टी सीएम जो हैं पार्टी को देख रहे हैं। तो मुझे अभी भी पता चला है कि वो लोग हर हर समय हर पर्व में पूजा त्यौहार, चाहे छठ का पर्व हो, पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी जी बड़ी अच्छे से मनाती है, मैंने कई एक बार देखा है लालू जी को अर्घ देखे हुए देते हुए। अभी तेजस्वी यादव जी के बारे में सुना है कि पूरा दशहरा दसों दिन उपवास रहे हैं। तो वो खुद जो पार्टी का मेन लीडर्स है वो इस तरह से आस्था रखने वाले हों और उनके लोग आस्था नहीं रखते हों, नास्तिक हों, तो कहीं ना कहीं से लगता है कि पार्टी के आइडियोलॉजी में ही कहीं फर्क है। क्योंकि ये लोग एक तरफ आस्था की बात करते हैं, दूसरे तरफ नास्तिक इसलिए बनते हैं क्योंकि उनको वोट लेना है वैसे लोगों का, इसलिए उस तरह का ड्रामा करते हैं, नौटंकी करते हैं।
आ, अच्छा, लेकिन फिर पार्टी की तरफ से इन पे कुछ कहा भी तो नहीं जाता है, ना ही इन पे कोई एक्शन लिया जाता है।
यही तो घोर आश्चर्य की बात है। शायद ऐसे लोगों को इस तरह से धर्म में विश्वास रखने वाले लोगों का वोट नहीं चाहिए। मैं का नहीं कहता, हम लोग केवल
अच्छा, आपको पता है दुर्गा की उत्पत्ति कैसे हुई?
देखिए, सनातन के बारे में ही केवल बात करना, मैं कहता हूं कि हर धर्म को ये अधिकार है, हर धर्म के लोगों का कि अपने अपने धर्म को निश्चित रूप से माने, चाहे वो किसी भी धर्म के लोग हों, हिंदू हो, मुस्लिम हो, यहूदी हो, ईसाई हो, हर धर्म को माने। दुर्गा जी की उत्पत्ति की बात जहां तक आती है तो हम लोगों ने, मैं सनातन धर्म से जरूर हूँ लेकिन मैं पंडित नहीं हूँ, मैंने उतना पढ़ा नहीं है, इतना जरूर जानता हूँ कि जब असुरों का अत्याचार हो रहा था तो सारे देवताओं ने मिल करके एक समुद्र मंथन किया, उस मंथन से दुर्गा की उत्पत्ति हुई, जैसा कि हम लोगों को मालूम है। और असुरों का वध करने के लिए दुर्गा की उत्पत्ति की गई थी और दुर्गा उत्पन्न हुए थे, ऐसा किए थे, इस तरह की मानता है हमारे सनातन।
आ, वो RJD के विधायक जी का कहना है कि दुर्गा की उत्पत्ति हुई, आविष्कार किया गया दुर्गा का जो शिव जी ने किया, और शिव जी खुद उनसे शादी रचाते हैं तो आविष्कार करने वाला तो बाप हो गया ना, फिर दुर्गा बेटी हो गई तो शादी कैसे रचा ली?
कैसे कैसे लोग हैं जो इस तरह के देवी देवताओं पर इस तरह का बात करते हैं, मुझे आश्चर्य लगता है। जब दुर्गा का आविष्कार हुआ तो मैं तो पूछना चाहता हूँ वैसे लोगों से जो इस तरह की नास्तिक बात करने वाले लोग हैं कि उनका आविष्कार कैसे हुआ, अपनी उत्पत्ति के बारे में जरा बता देते आप। वो जब मीडिया में बयान दे रहे थे तो अपने आविष्कार के बारे में बता दिया करते। ये बिल्कुल ही गलत है, घोर अपमानजनक बातें हैं, किसी न किसी की आस्था पर कुठाराघात है। इसलिए निश्चित रूप से इस पे पार्टी के बड़े नेताओं को उनके ऊपर एक्शन लेना चाहिए, वैसे लोगों के ऊपर जो यहाँ के रहने वाले आम जनों को, ये मैं नहीं कहता केवल सनातन धर्म, ये हर धर्म पे कुठाराघात है। मैं तो पहले कहता था।
लेकिन हर धर्म को टारगेट नहीं किया जाता है। कुछ दिन पहले एक सोशल मीडिया पे वीडियो काफी वायरल हुआ था जिसमें देवी देवताओं के स-, आ, अम, आ, सर को हटा के आ, किसी कार्टून का सर लगा के वहां पे आ, एनिमेशन वीडियो बनाया गया था।
देखिए, ये इसलिए ऐसा होता है कि इस धर्म में, हिंदू सनातन धर्म में देवी देवताओं की चित्र की पूजा होती है। बहुत सारे धर्म में, जैसे मुस्लिम धर्म है, वहाँ पे पूजा फोटोग्राफ्स की नहीं होती है, वहाँ पे अल्लाह निराकार है, निश्चित रूप से भगवान निराकार हैं। आप ईसाई धर्म में देख लीजिए, वहाँ ईसा मसीह की फोटो होती है, उस पर लोग ये करते हैं। तो, तो अलग अलग धर्मों का है। मैं तो मैं इस चीज़ में विश्वास रखता हूँ कि हर धर्म के लोगों को ये आज़ादी है कि अपने धर्म को माने, और उसमें किसी को इसकी इजाज़त नहीं मिलती कि दूसरे के धर्म पे कुठाराघात करे।
अच्छा, जैसा बीजेपी, बीजेपी अगर आ, कोई नाम भी और सुनता है, बीजेपी मतलब सनातनी, ऐसा लोगों का मानना है। कहते हैं लोग कि आ, सनातन का अगर कोई कट्टर पार्टी है तो बीजेपी है, तो फिर बीजेपी आके आगे एक्शन क्यों नहीं लेती है इन सब चीजों पे?
देखिए, ऐसा नहीं है, भारतीय जनता पार्टी को आप सिर्फ सनातनी नहीं कह सकते। भारतीय जनता पार्टी में आप देखिए ईसाई भी हैं, भारतीय जनता पार्टी में हिंदुज्म हिंदू भी हैं। आइडियोलॉजी इनका हिंदुज्म का है, और हिंदुज्म का आइडियोलॉजी इसलिए है कि भारतीय जनता पार्टी सिर्फ और सिर्फ चाहती है हिंदुस्तान के अंदर, हिंदुस्तान की धरती पर पैदा लेने वाले लोग भारत माता की जय बोले, वो वंदे मातरम बोले, जो इस तरह का बात नहीं बोलते उनके प्रति कहा जाता है, क्योंकि आप देख लिए मुस्लिम धर्म में भी
भारत माता की जय बोले, वंदे मातरम बोले, आपका ये कहना है।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन हाल ही में बहुत सारी खबरें ऐसी आई हैं जहां पाकिस्तानी झंडा और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी बिहार में ही लगे हैं।
ऐसे ही लोगों पे तो अंकुश लगाने के लिए भारतीय जनता पार्टी बनी है और भारतीय जनता पार्टी को इतना बड़ा समर्थन
तो फिर बिहार में अंकुश क्यों नहीं लग रहा है?
बिहार में अभी भी तो शुरुआत हुई है और निश्चित रूप से मुझे लगता है कि
तो आप लोग शुरुआत होने का इंतजार कर रहे हैं कि पहले शुरुआत हो, पूरा फैल जाए, फिर एक्शन में हम लोग आएंगे, फिर अपना नाम बटोरेंगे।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है। हम कह रहे हैं कि हम लोगों के एक्शन की शुरुआत हुई है। बिहार में हम लोग पहले यहाँ पे माननीय नीतीश कुमार जी के साथ भारतीय जनता पार्टी थी। आज भारतीय जनता पार्टी जब अपने आप को घुटन महसूस की कि नहीं ये पार्टी आम जनताओं के हित की बात नहीं सोचती, तब जाकर के पार्टी, आप देख रहे हैं नीतीश कुमार जी कई एक बार उनके लोग घूमते हैं कि हाँ भारतीय जनता पार्टी,
आप कह रहे हैं कि घुटन महसूस किए नीतीश कुमार जी के साथ इसलिए अलग हो गए। नीतीश कुमार जी कहते हैं कि आप लोग काम नहीं करने देते थे इसलिए हम अलग हो गए।
वो तो आप लोग भी अच्छे से जानते होंगे और बिहार की पूरी जनता जानती है कि हाँ नीतीश जी आज भी चाहते हैं किसी तरह ना प्रकार भारतीय जनता पार्टी के साथ आ जाऊं, लेकिन
वो तो कसम खाते हुए नजर आते हैं कि मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएंगे।
आपने 2014 में भी देखा होगा कि किस तरह से कसम खाते थे और फिर कैसे आ गए। इसलिए उनके कसम खाने की उनकी बात बोले कि अब तो मेमोरी लॉस उनकी हो रही है, कहा यह भी जा रहा है कि मेमोरी लॉस की दवा खा रहे हैं, इसलिए उनकी बातों को
अच्छा अच्छा, खबर ये सत्य है क्या कि मेमोरी लॉस की दवा खा रहे हैं?
देखिए, मैं 2015 तक मैं उनके साथ जरूर था, मैं इस बातों को अभी नहीं बता सकता, मैं भी आप लोगों के माध्यम से ही सुन रहा हूँ, मुझे मैं अपने से नहीं निश्चित रूप से कह सकता, लेकिन जिस तरह का वक्तव्य उनका आता है, कहीं कहीं पे जाके प्रोग्राम में जिस तरह का भाषण देते हैं, जिस तरह की एक्टिविटी लगती है, उससे लगता है कि निश्चित रूप से मानसिक संतुलन वो खो बैठे हैं।
अच्छा, अगर नीतीश कुमार जी आप लोग के साथ फिर से एक बार आना चाहें तो आप लोग लीजिएगा उनको अपने साथ या नहीं लीजिएगा?
आना चाहे, आना चाह रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए वो एक्सेप्टेबल नहीं है, नहीं है, और न बिहार की जनता के लिए एक्सेप्टेबल है,
नहीं है, शायद इलेक्शन के टाइम हो जाए, उनके पास वोट बैंक है।
न कोई वोट बैंक नहीं है। भारतीय जनता पार्टी हिंदुस्तान के लोगों के लिए, आम जनों के लिए काम करती है।